मध्य प्रदेश की राजनीति में सिर्फ एक ही व्यक्ति है जिसके शब्दों के हजार अर्थ होते हैं। नाम है दिग्विजय सिंह। इन्हें मध्य प्रदेश की राजनीति का चाणक्य भी कहते हैं। बीते रोज दिग्विजय सिंह का एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें वो अपने समर्थकों से कह रहे हैं कि मेरे भाषण से वोट कट जाते हैं, इसलिए मैं रैलियों में नहीं जाता। यह बयान देश भर में वायरल हुआ, अखबारों में छापा गया, टीवी पर दिखाया गया। सवाल सिर्फ यह है कि क्या यह दिग्विजय सिंह का दर्द था या उनकी नई चाल? इसमें भाजपा फंस गई। आखिर भाजपा कैसे फंस गई? 2003 के चुनाव से पहले मध्य प्रदेश में दिग्विजय सिंह का जबरदस्त विरोध था। उनके कॉकस ने यह जानकारी उस तक पहुंचाने ही नहीं दी। आत्ममुग्ध दिग्विजय सिंह गलत फैसले लेते गए, अंततः शर्मनाक तरीके से हार गए। 2008 और 2013 के चुनाव में भाजपा ने केवल यह जताकर वोट हासिल कर लिया कि भाजपा को चुनो नहीं तो दिग्विजय सिंह आ जाएगा। 2018 में सीएम शिवराज सिंह का पूरा कैंपेन ही दिग्विजय सिंह पर टिका हुआ है। मध्य प्रदेश शासन के जनसंपर्क संचालनालय ने अपनी ही दो सरकारों के बीच तुलनात्मक अध्ययन वाला विज्ञापन अभियान चलाया। शिवराज सिंह अपनी सभाओं में दिग्विजय सिंह की याद दिलाना नहीं भूलते थे, परंतु दिग्विजय सिंह के ताजा बयान से संदेश गया कि कांग्रेस बदल गई है, अब दिग्विजय सिंह नहीं आएंगे। दिग्विजय सिंह यदि यह बयान लोकसभा चुनाव के समय देते तो निश्चित रूप से यह दर्द ही होता, परंतु बताने की जरूरत नहीं कि मध्य प्रदेश में दिग्विजय सिंह की जड़ें ग्राम पंचायत तक फैली हुई है। दिग्विजय सिंह एकता यात्रा के जरिए मध्य प्रदेश के सब सबसे सक्रिय कांग्रेस नेता है। न तो Kamal nath की तरह ऑफिस ऑफिस खेल रहे हैं और न ही Jyotiraditya sindhiya की तरह अप डाउन करते हैं। वो एक संघ प्रचारक की तरह अपने काम में जुटे हुए हैं। दूसरी बड़ी बात यह है कि दिग्विजय सिंह ने यह बड़ा बयान सार्वजनिक स्थल पर नहीं दिया, Jitu patwari के आवास में अपने चुने हुए समर्थकों के बीच दिया है। यदि वो नहीं चाहते तो न तो यह वीडियो बनता और न ही वायरल होता।